हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ बथुआ के पकौड़े की रेसिपी। अभी बथुआ का सीज़न है, हर जगह बथुआ बहुत आसानी से मिल जाता है, तो एक बार आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जैसे बाकी के पकौड़े हम बनाते हैं ना, वैसे नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा अलग तरीके से हम इसे बनाएंगे और कमाल का टेस्टी क्रिस्पी एंड क्रंची पकौड़े बनके ये तैयार होगा। आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है, एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम बनाते हैं बथुआ के क्रिस्पी एंड क्रंची पकौड़े। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे हम बथुआ को साफ़ करके ले लिए हैं, धो लिए हैं। इसे चॉप नहीं करेंगे, इसे ऐसे ही हम मिलाएंगे। और यहाँ पे चना दाल लिए हैं, इसे हम चार पाँच घंटे पहले पानी में डाल दिए थे फूलने के लिए। ये बहुत अच्छे से फूल गया है। तो थोड़ा सा चना दाल हम यहाँ पे साबुत निकाल लेंगे और बाकी के जो ये दाल है ना, इसे हम एक जार में रखेंगे और इसे हमें पीसना है, तो महीन पीसना है। तो यहाँ पे पूरे दाल को डाल लिए हैं, साथ में थोड़े से लहसुन की कलियाँ डाल लेंगे, सात आठ लहसुन की कलियाँ हैं, एक हरी मिर्ची भी हम यहाँ पे डाल लेंगे। और अब इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा पानी, तो दो तीन चम्मच के करीब इसमें हम पानी डाल लेंगे और अब हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे पीस लिए हैं, देख सकते हैं आप, और इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे पूरे दाल को निकाल लिए हैं, साथ में जो ये साबुत दाल हम रखे हुए थे ना, वो भी डाल देंगे। एक हरी मिर्ची को महीन चॉप करके डालेंगे, तीखा आप अपने पसंद से ले लीजिएगा। और एक बड़े साइज के प्याज को लंबाई शेप में कट करके हम यहाँ पे डाल लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ पे गरम मसाला पाउडर डाले हैं। और अब इसमें एक चम्मच हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन अगर आपको पसंद है ना तो ज़रूर डालिएगा, इससे साग में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और टेस्ट के अनुसार यहीं पे नमक डाल लीजिए, थोड़ा सा यहाँ पे कटा हुआ धनिया का पत्ता भी डाल लेंगे। और अब इसमें हम डाल लेंगे साग। तो जो बथुआ साफ़ करके रखे हुए हैं ना, वो यहाँ पे हम रख लेंगे। इसे हम चॉप नहीं किए हैं, ऐसे ही डाल लेंगे। आपको अगर चॉप करने का मन है तो चॉप भी कर सकते हैं। तो पूरे बथुआ को हम इसमें डाल लिए हैं और अब इसे अच्छे से हमें मिलाना है। तो पूरे मिक्सचर को अच्छे से हमें मिक्स करना है। और अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा गीला लग रहा है तो आप इसमें बेसन या चावल का आटा भी मिला सकते हैं। अगर आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला देंगे ना तो ये और ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। पर हम यहाँ पे चावल का आटा नहीं मिलाए हैं, इसे ऐसे ही मिक्स कर लिए हैं। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। मिलने के बाद ना ये बहुत कम हो जाएगा, आप देख सकते हैं कितना कम हो गया ना ये। तो अब ये पकौड़े बनाने के लिए तैयार है। गैस पे हम तेल चढ़ाए हुए हैं और तेल चेक कर लिए हैं, गर्म हो गया है।
तो अब इसमें हम एक एक करके पकौड़े डाल लेंगे। जैसे भी पकौड़े आप बनाना चाहते हैं, बड़ा छोटा, आप अपने पसंद से डाल लीजिए। गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखिएगा, हाई भी नहीं होना चाहिए और स्लो भी नहीं रखिएगा। अगर आप स्लो रखेंगे तो ये बहुत सारा तेल पी लेगा और हाई रखेंगे तो पकौड़े अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी नहीं होगा। और बस बाकी के जैसे पकौड़े बनाते हैं ना, सेम वैसे ही इसे भी हमें फ्राई करना है। अच्छा सा कलर आ जाए, क्रिस्पी हो जाए, तब तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे पहला बैच मेरा तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। तो हम इसे निकाल लेते हैं। देखने से ही पता चल रहा है ना कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी एंड क्रंची है। बहुत क्रिस्पी पकौड़े तैयार होते हैं। एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे पहला बैच हम निकाल लिए हैं, बाकी बचे हुए पकौड़े भी हम सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे। अभी बथुआ का सीज़न है और पकौड़े खाने का भी सीज़न है, तो आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ठंडा में पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं, तो एक बार ट्राई करना तो बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरे तरीके से और बताइएगा हमें कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। यहाँ पे हम पकौड़े सर्व कर लिए हैं। इसे आप अपने मनपसंद चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कमाल का टेस्टी पकौड़े बनके तैयार होते हैं। एक बार आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।